हेलो गाईज, आप सब कैसे हैं? मैं बहुत ही अच्छी हूँ, स्वस्था हूँ, मस्था हूँ, सुन्दर हूँ, उम्मीद करती हूँ कि अप सभी भी अच्छे होंगे, स्वस्था होंगे, मस्था होंगे बहुत सानी नुकसान भी हुए है और अभी तुम्हें आपको बता दू सबसे ज़्यादा बड़ी नुकसान हो रही है कि बच्चों का school college हमारे भी school college हो है सभी बंद हो चुके है friend हम जा नहीं पा रहा है हमें हमारा पढ़ाई सकते हैं तो दोस्त इसके लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा बस आपको सिक्क्योर करना पड़ेगा आप अगर सही रहेंगे आप सुवस्त सरहने तो आप यह Corona बहुत ही चला जाएगा तो दोस्त उसके लिए करना क्या पढ़ेगा मैं आपको बता देती है और 110% किसी भी problem जो है खतम कोई भी problem अगर हमारे body पे रहता तो खतम करना अगर चाहें हम तो 110% खतम करने के लिए हमें आई रिवेद अपनाना पड़ता है तो friend मैं आप लोग को बता देने वाली हूँ आप ज्यादा ज्यादा आप अभी एक मेरी बात हुई थी बहुत दूर का है वो वो बता रहे थे कि नॉन्वेज से बहुत साथा problems हो रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगी फ्रेंड कि मैं भी नॉन्वेज खाते थी और मैंने भी नॉन्वेज खाना बहुत कम कर दिये जिससे मेरे फेस वगरवे पिंपल्स वगरवे बहुत कुछ-कुछ हो रहे थे मेरे बॉड़ी में इफेक्ट वो सब दूर हो गये मुझे भी अच्छा लगा तो दोस्त मैं बता देना चाहती हूं आप नॉन्वेज खाना बिल्कुल कम करिए और वेजिटेबल्स का ज्यादा उपयोग करिए क्योंकि हरी सबजी हमारे जायत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं अभी तो गाजर मिल रहा है बहुत ही अच्छे से आप गाजर का उपयोग करिए नीवू का हर दिन उपयोग करिए फ्रेंड इ आपको टच बिल्कुल नहीं कर सकता 100% मैं दावा कर सकती हूँ अगर अपने आपको ऐरवेद में ढाल लोगे तो मैं तो बिल्कुल कही सकती हूँ कि आपको कभी भी आने वाला समय में कोई भी प्राब्लम नहीं होगा प्लस सांसाथ हम बचेंगे हमारा परिवार बचेगा और हमारे देश से हम जीतेंगे कोरोना हार जाएगा दोस्त तो मैं आप लोग से ही कहूँगी कि ज़्यादा ज़्यादा वेजटेरियन का इस्तमाल करिए और आपको एक चीज़ और कहूँगी फ्रेंड कि आपके अगर आपके घर अगर अभे लेवल हो जाता है तो आप तुलसी का जूस एक गरम पानी में डाल करके आप एक चमस बिल्कुल परड़े तुलसी का आप रस ले सकते हैं और उससे भी आपको इम्यूटी पावर बहुत ही जित्ता इस्ट्रॉंग होगा और आपके पास हनी का हनी अवलावल हो जाता है तो हनी बिल्कुल एक चमस आप पड़े लेजिए और साथ साथ लॉंग लैची और अश्वगंद साथ साथ लॉंग लैची और काली मिर्च जैसे चीजों का आप भूने उसको भून करके उसको अगर घर परिवार को बचा सकते हैं खुझ भी बच सकते हैं फ्रेंड कुरोना से और साथ ही साथ जहां पर भी आप जाते हैं बिल्कुल सेन बायरबा सनेटाइजर का उप्योग करिए और मास्क लगा के रखिए फ्रेंड और ज़्यादा ज़्यादा आपना हैं वास से ही हैंड वास करके आप खाना खाये खाना काने के बाद भी अगर हैंड वास करना चाहिए क्योंकि कुछ- комментар जम्स हमारे नाकुन में हमारे हैंड में हैंड पर लग जाता है और हम हैंड वोस नहीं करते हैं जैसे उससे बाद में खुद के सरीर में ही इंफेक्शन हो साता है तो मैं आपको कहरा चाहूंगी अगर आप लगातारा पर हैंड वास खाना खाने के से पहले और खाना खाने के बाद भी करते हैं तो 100% आपके बॉड़ी स्वास्थ और मस तरहते हैं और आपको बिल्कुल फा पुष्टर वाला तीसरा डोज भी आने वाला है तो फ्रेंड मैं आ चुका है तो मैं सोच रही हूं अगर हमसे हम लगवा सकते हैं तो हम बिल्कुल लगवाएंगे और मैं तो आपको जरूर बोलूँगी कि आप बिल्कुल लगवाईए आपको सेकेंड फर्स और सेकेंड और उस्तो अनिवार या रूप से आपको लगवाना ही है इसके दो फायदे है फ्रेंड एक तो हमारे सरी सुबस रहेंगे दूसरा हमारा मिसन में हम साथ भागीदारी बन जाएंगे तीसरा फायदा यहा है कि हम कहीं भी जाना है तो हमारा कोरोना टेस्ट हो रहा है जैदेश, बीदेश कहीं भी हमारा आना जाना ट्रेंड से, प्लैंड से, किसी ही भी इसी हम जा रहा है तो हमको उसका प्रमाड पत्र मंगा जा रहा है, तो आपका ये फायदा हो जाएगा फ्रेंट तो इसलिए आपके लिए ही है और ये बाद में आपका रुकावरण बन सकता है इसलिए खुद स्वास्त्र रहें और और आपके आसपास को बिल्कुल स्वास्त रखे और ज्यादा ज्यादा गरम पानी उपयोग करिए फ्रेंड क्योंकि गरम पानी पीने से हमारा सेहत भी सही रहता है हमारे चेहरें भी सुन्दरता आती है और साथ हमारे बोडी मतलब एश्ट्रा फैट नहीं बढ़ता बोडी म में हनुख जाता है हमारा और साथ हमाइन बौडी को हन्हटेट10 परबश फ्रण संत यहीं कहूंगी कि आप बिलकुल और इसलिए आज स्वास्ता है मसता है अभी तक कोरोना दो साल हो गया दो साल में बाइगोड मैं आपको बता दू अभी तक मैंने मास्क अच्छे से लगाया नहीं रूल है मैंने भी पालना नहीं किया लेकिन पर भी मैं आज तक मैं कोरोना का सिकार नहीं हुई तो मैं आपको पिलाईए और खुद पीए और स्वास थमास रहिए फ्रेंट इसी सब्दों के अपने वाली को मैं विरांद देना चाहती है और एक सब्दार कहूंगी आहिरवेद अपना ये जीवन और पैसा दोनों बचाईए आपने मेरा विडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद